दोस्तों, अगर आप भी क्रिस गेल को एक ताबड़तोड़ बल्लेबाज मानते हैं तो हमारी इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, शनिवार के दूसरे मुकाबले में पंजाब और हैदराबाद की टीम जब आमने सामने भिड़ते हुए नजर आई, तब इन दोनों ही टीमों की ओर से इतना जबरदस्त खेल का प्रदर्शन देखने को मिला। इसके बाद तो अब दर्शकों का उत्साह आसमान छू रहा है। तो चलिए दोस्तों, बताते हैं आपको इस मुकाबले की highlights के बारे में। लेकिन उससे पहले आप सभी को क्या लगता है, केएल राहुल और क्रिस गेल में से कौन बेहतरीन विस्फोटक बल्लेबाज है? नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। दोस्तों, आज पच्चीस सितंबर को शनिवार के दिन खेले जा रहे दूसरे मुकाबले में जब हैदराबाद और पंजाब की टीम एक दूसरे से भिड़ती हुई नजर आई, तब हमें एक बार फिर एक शानदार मुकाबला देखने को मिला। बता दें, इस मुकाबले के लिए जहां पंजाब की टीम ने एक बार फिर अपनी प्लेइंग इलेवन में कई बड़े बदलाव किए, वहीं हैदराबाद की टीम बिना किसी बदलाव के मैदान पर उतरी। सनराइजर्स हैदराबाद के कप्तान केन विलियमसन ने इस मुकाबले में टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का फैसला लिया, क्योंकि शारजाह की पिच काफी ज्यादा धीमी गति की पिच है, जिस पर बल्लेबाजों के लिए पहले ताबड़तोड़ अंदाज से बल्लेबाजी करके विशाल का स्कोर बनाना एक कठिन कार्य होगा। इसलिए केन विलियमसन ने इन परिस्थितियों को मद्देनजर रखते हुए पहले गेंदबाजी करने का फैसला लिया। और दोस्तों, केन विलियमसन का ये फैसला कुछ हद तक सही भी साबित होता हुआ नजर आया, क्योंकि हैदराबाद की टीम में शुरुआती सफलता हासिल करने में ज्यादा देर नहीं लगाई। बता दें, इस मुकाबले में हमें केएल राहुल और मयंक अग्रवाल के द्वारा वो शानदार बल्लेबाजी देखने को नहीं मिली जिसके लिए ये दोनों बल्लेबाज मशहूर हैं। ये दोनों बल्लेबाज पूरी तरीके से हैदराबाद के गेंदबाजी क्रम के सामने फंसते हुए नजर आ रहे थे और उनको इनके सामने बल्लेबाजी करने में काफी ज्यादा कठिनाइयों का सामना करना पड़ रहा था। बता दें, इस मुकाबले में पंजाब की शुरुआत इतनी ज्यादा निराशाजनक रही कि उन्होंने शुरुआती में ही अपने दोनों बल्लेबाज को पहले पावर प्ले के अंतराल में ही खो दिया था। बता दें, इस मुकाबले में केन विलियमसन ने गेंदबाजी में एक बहुत बड़ा बदलाव किया। उन्होंने जेसन होल्डर को शुरुआत में ही गेंद थमा दी, इस उम्मीद में कि वो हैदराबाद की टीम को शुरुआती सफलता दिलाने में कामयाब रहेंगे। और दोस्तों, केन विलियमसन का ये पैंतरा पूरी तरीके से कामयाब होता भी नजर आया, जब उन्होंने अपनी जबरदस्त गेंदबाजी से पहले केएल राहुल को एक जबरदस्त गेंद डालकर गलत शॉट खेलने पर मजबूर किया और उन्होंने गेंद सीधा जे सुचित के हाथों में दे डाली और इसी के साथ उनकी पारी यहीं समाप्त हो गई। बता दें, केएल राहुल ने इस मुकाबले में इक्कीस गेंदों में इक्कीस रन बनाए, जिनमें उन्होंने तीन जबरदस्त चौके लगाए थे, लेकिन उनकी ये पारी पंजाब के लिए कुछ खासा प्रभाव न छोड़ सकी। दोस्तों, वहीं इसके ठीक बाद पंजाब के दूसरे सलामी बल्लेबाज मयंक अग्रवाल भी इस मुकाबले में पंजाब की बल्लेबाजी में कुछ खासा योगदान ना दे सके। दोस्तों, एक बार फिर जेसन होल्डर ने एक ऐसी जबरदस्त गेंद डाली जिस पर मयंक अग्रवाल भी गलत शॉट खेलने पर मजबूर हो गए और उन्होंने सीधा गेंद केन विलियमसन के हाथों में थमा दी और इसी के साथ उनकी निराशाजनक पारी यहीं पर समाप्त हो गई। बता दें, मयंक अग्रवाल इस मुकाबले में पांच रनों का योगदान देकर पवेलियन की ओर चलते बने। दोस्तों, पंजाब किंग्स की शुरुआत इतनी ज्यादा खराब थी कि उनके दोनों सलामी बल्लेबाज सत्ताईस रन के अंतराल में ही पवेलियन की ओर चलते बने थे। लेकिन दोस्तों, अभी भी इस मुकाबले में पंजाब की उम्मीद कुछ हद तक बरकरार थी, क्योंकि क्रीज पर मौजूद थे यूनिवर्स बॉस क्रिस गेल, जिनसे पंजाब का हर एक प्रशंसक क्रिस गेल के बल्ले से आज एक बड़े स्कोर की उम्मीद लगा रहा था। अगर आज क्रिस गेल के बल्ले से जमकर आग उगल गई तो इस मुकाबले में पंजाब की टीम को हराना हैदराबाद के लिए लगभग नामुमकिन हो जाएगा। दोस्तों, शुरुआत में तो क्रिस गेल काफी ज्यादा संघर्ष करते हुए नजर आ रहे थे। उन्होंने शुरुआत में छह गेंदों में सिर्फ एक ही रन बनाया था, लेकिन उनके बल्ले की ये शांति को देखकर ऐसा प्रतीत हो रहा था कि ये शांति किसी बड़े तूफान के आने से पहले की है। वहीं दूसरी ओर क्रिस गेल का साथ दे रहे थे एडन मार्करम, जिन्होंने पिछले मुकाबले में बड़ी जबरदस्त बल्लेबाजी का प्रदर्शन करके दिखाया था। तो अब इस बार भी पंजाब का हर एक खिलाड़ी और प्रशंसक उनसे एक और जबरदस्त पारी की उम्मीद लगाए बैठा था। दोस्तों, बता दें इन दोनों ने कुछ हद तक पंजाब के पारी को संभालने की कोशिश की, लेकिन इस मुकाबले में तो हैदराबाद के गेंदबाजों का तूफान थमने का नाम ही नहीं ले रहा था, क्योंकि हैदराबाद की टीम को 12 ओवर से पहले एक और बड़ी सफलता मिल चुकी थी, जिसके बाद तो पंजाब की टीम पूरी तरीके से हैदराबाद के सामने घुटने टेकती नजर आ रही थी। लेकिन अभी भी पंजाब की हालत को देखकर ऐसा लग रहा था कि उन्हें इस डूबते हुए समंदर में किसी तिनके के सहारे की जरूरत है, जो कि निकोलस पूरन या फिर दीपक हुड्डा की जबरदस्त बल्लेबाजी से मिल सकता है। अगर इस मुकाबले में क्रिस गेल और निकोलस पूरन जबरदस्त बल्लेबाजी करते हैं और उनका साथ बाकी के बल्लेबाज देते रहे तो पंजाब की टीम इस मुकाबले में हैदराबाद के सामने कम से कम 160 से अधिक का लक्ष्य रखने में कामयाब रह सकती है। लेकिन दोस्तों, आप सभी को क्या लगता है, क्या पंजाब के शेर इस मुकाबले में हैदराबाद की टीम को धूल चटाने में कामयाब रह सकते हैं या नहीं? नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा और ऐसे खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। धन्यवाद।